Serial kasam tere pyaar ki में ऋषि और तनुजा की लाइफ में आने वाला है लीप और मल्लिका की होगी शो में एग्जिट। सीरियल kasam tere pyaar ki में जल्द ही एक लीप आने वाला है। काफी समय से आप लोग देख रहे हैं कि तनुजा पूरब की सच्चाई सबके सामने लाने में लगी हुई है। सच्चाई लाने के साथ साथ ऋषि और तनुजा के बीच की आर्गुमेंट और नोकझोंक चलती रहती है, जिससे वो दोनों लड़ते हैं और फिर पैचअप कर लेते हैं। और अब शो में जल्दी पांच साल का लीप आने वाला है। शो में लीप के बाद कई सारे नए कैरेक्टर इंट्रोड्यूस किए जाएंगे और साथ में ऋषि और तनुजा की लाइफ में दो बच्चे भी आ जाएंगे, लेकिन इन दोनों बच्चों के पेरेंट्स कौन है ये अब तक नहीं पता चल पाया है। साथ ही साथ शो में से एक और इम्पोर्टेंट कैरेक्टर एग्जिट होगा और वो है मल्लिका। जी हाँ, शो में मल्लिका ने एक पॉजिटिव किरदार की तरह एंट्री ली थी और वो धीरे धीरे एक नेगेटिव कैरेक्टर बन गई थी और अब फाइनली मल्लिका की शो से एग्जिट हो जाएगी और लीप के बाद शो में नई कहानियां नजर आएंगी। फिलहाल देखना इंटरेस्टिंग होगा कि लीप के बाद क्या ऋषि और तनुजा एक हो पाएंगे या फिर उन दोनों के बीच में ये झगड़े चलते ही रहेंगे। वेल, शो से जुड़ी सारी अपडेट्स जानने के लिए प्लीज सब्सक्राइब अस। सीरियल kasam tere pyaar ki में ऋषि और तनुजा की लाइफ में आने वाला है लीप और मल्लिका की होगी शो में एग्जिट। सीरियल kasam tere pyaar ki में जल्द ही एक लीप आने वाला है। काफी समय से आप लोग देख रहे हैं कि तनुजा पूरब की सच्चाई सबके सामने लाने में लगी हुई है। सच्चाई लाने के साथ साथ ऋषि और तनुजा के बीच की आर्गुमेंट और नोकझोंक चलती रहती है, जिससे वो दोनों लड़ते हैं और फिर पैचअप कर लेते हैं। और अब शो में जल्दी पांच साल का लीप आने वाला है। शो में लीप के बाद कई सारे नए कैरेक्टर इंट्रोड्यूस किए जाएंगे और साथ में ऋषि और तनुजा की लाइफ में दो बच्चे भी आ जाएंगे, लेकिन इन दोनों बच्चों के पेरेंट्स कौन है ये अब तक नहीं पता चल पाया है। साथ ही साथ शो में से एक और इम्पोर्टेंट कैरेक्टर एग्जिट होगा और वो है मल्लिका। जी हाँ, शो में मल्लिका ने एक पॉजिटिव किरदार की तरह एंट्री ली थी और वो धीरे धीरे एक नेगेटिव कैरेक्टर बन गई थी और अब फाइनली मल्लिका की शो से एग्जिट हो जाएगी और लीप के बाद शो में नई कहानियां नजर आएंगी। फिलहाल देखना इंटरेस्टिंग होगा कि लीप के बाद क्या ऋषि और तनुजा एक हो पाएंगे या फिर उन दोनों के बीच में ये झगड़े चलते ही रहेंगे। वेल, शो से जुड़ी सारी अपडेट्स जानने के लिए प्लीज सब्सक्राइब अस।